फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में आप सभी के लिए मैं सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है संगीत घराने एवं उनसे जुड़े हुए कलाकार। इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, बिल्कुल डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ और यकीन मानिए अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, एग्जाम में आपको इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलने वाला। फिर जितने भी घराने हैं ना, उसको पहले हम बारी बारी पढ़ेंगे, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन अब तक एग्जाम में आए हैं वो हम पढ़ेंगे और लास्ट में ना फ्रेंड्स, इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वो ये है कि मैं आपको ना क्विक रिवीजन करवाने वाला हूँ जो भी घराने हैं उनसे जुड़े हुए कलाकार से, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है आपको इस वीडियो से। सबसे पहले फ्रेंड्स हम ये जान लेते हैं कि हिंदुस्तानी संगीत घराना यानी कि घराना क्या होता है। सबसे पहले आपको मैं इसकी डेफिनेशन बता देता हूँ। घराना संगीतकारों और नर्तकियों को जोड़ने वाली एक सामाजिक प्रणाली है। यह एक विशेष संगीत शैली के पालन के लिए प्रशिक्षुता या वंश है। घराना शब्द की उत्पत्ति उर्दू या बोल सकते हो हिंदी शब्द घर से हुई है, जिसका अर्थ है घर या परिवार। ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें आगे, ग्वालियर घराना को भारतीय शास्त्रीय संगीत में सबसे पुराना ख्याल घराना माना जाता है। महान मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल ने ग्वालियर घराने के उदय की शुरुआत को चिन्हित किया। अगर हम बात करें हिंदुस्तानी नृत्य के जो प्रमुख घराने हैं वो कौन-कौन से हैं? ग्वालियर घराना, आगरा घराना, kirana gharana, मेवाती घराना, जयपुर अतरौली घराना, रामपुर सहसवान घराना, banaras gharana, जयपुर घराना, दिल्ली घराना, डागर घराना और इंदौर घराना। ये प्रमुख घराने हैं और इनको हम बारी-बारी से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स हम पढ़ेंगे ग्वालियर घराने को, ठीक है। तो पहला हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ग्वालियर घराना हिंदुस्तानी संगीत का सबसे पुराना घराना है। ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ कि सबसे पुराना घराना कौन सा है, तो आपका आंसर होगा ग्वालियर घराना। इसकी शुरुआत हुई थी सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में हुई थी। ग्वालियर घराने की गायकी में रस बहुत होता है, इसमें बहुत ज़्यादा पेंच पेंच नहीं होते और ना ही स्वर या लय की सूक्ष्म कारीगरी होती है। ग्वालियर को संगीत की भूमि माना जाता है। यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत का शहर घोषित किया है। ये भी आपको ध्यान रखना है, जो पॉइंट मैंने आपको लास्ट में बताया। अब देखो फ्रेंड्स, हम क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, एक घराना सामाजिक संगठन की एक प्रणाली है जो किससे जुड़ा हुआ है? आपका राइट आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन ए, संगीत। घराना जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ संगीत से जुड़ा हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तानी संगीत घराना सभी ख्याल गायकी शैलियों में सबसे पुराना है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, ग्वालियर घराना। ग्वालियर घराना जो है फ्रेंड्स ये हिंदुस्तानी संगीत घराना के सभी ख्याल गायकी शैलियों में सबसे पुराना है। एग्जाम का मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, आप डबल स्टार मार्क करिए।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, ग्वालियर घराने की स्थापना किसने की जो हिंदुस्तानी संगीत का सबसे पुराना घराना है? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, उपयुक्त ए और बी, यानी कि नाथन पीर बख्श और नाथू खान। नाथन पीर बख्श और नाथू खान जो है फ्रेंड्स, ये ग्वालियर घराने के संस्थापक हैं, ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो फ्रेंड्स, ये जो घराने वाले क्वेश्चन है ना, इसमें जो संस्थापक होते हैं ना, इनके नाम एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हस्सू खान, हद्दू खान और नाथू खान किस घराने के संगीत संगीतज्ञ थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, ग्वालियर घराने के संगीतज्ञ हैं हस्सू खान, हद्दू खान और नाथू खान। ये तीनों नाम जो है ना फ्रेंड्स काफ़ी फेमस नाम है और ये नाम ना आपको अलग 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 करके ही पूछा जा सकता है। आपसे पूछ लेंगे एग्जाम में, बताओ कि हस्सू खान का संबंध किस घराने से है, आपका आंसर होगा ग्वालियर घराने से। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पंडित नारायण राव बोड़स हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के किस घराने से संबंधित थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, ग्वालियर घराने। याद रखना है, ग्वालियर घराने से संबंधित है पंडित नारायण राव बोड़स। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कृष्ण राव पंडित के गायन का संबंध किस घराने से था? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, ग्वालियर घराना। कृष्ण राव पंडित का जो फ्रेंड्स संबंध है ना, ये ग्वालियर घराने से है। देखो फ्रेंड्स, आप ना, आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि देखो, जैसे लास्ट टाइम मैंने आप सभी के लिए ना एक बॉक्स बना के बता दिया है ना कि ग्वालियर घराने से कौन-कौन है, तो मैं आपको स्टार्टिंग में भी बता सकता था, लेकिन फिर स्टार्टिंग में ना मैंने ना सारे के सारे जो मेन मेन क्वेश्चन है वो एमसीक्यू फॉर्मेट में रखे हैं और जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं एज इट इज़ मैंने उठाए हुए हैं, ठीक है। इसलिए मैंने स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन को ना एमसीक्यू फॉर्मेट में रखा है ताकि आपको ना एग्जाम का पैटर्न पता लग सके कि एग्जाम में ना क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम किए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, विष्णु दिगंबर पलुस्कर के गायन का संबंध किस घराने से है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, ग्वालियर घराने। ग्वालियर घराने से संबंध रखते हैं विष्णु दिगंबर पलुस्कर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, उस्ताद हसू खान संगीत के निम्नलिखित में से किस घराना घराने के संस्थापकों में से एक हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, ग्वालियर। उस्ताद हसू खान संगीत के ग्वालियर घराने के संस्थापकों में से एक थे। फ्रेंड, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे ग्वालियर घराने से जुड़े हुए वो मैंने आपको करवा दिया। आई होप आपको ग्वालियर घराने के बारे में पता लग गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं पटियाला घराने के बारे में। तो हमारा पहला क्वेश्चन बनता है, बड़े फ़तेह अली खान और अली बख्श जरनैल खान द्वारा कौन सा घराना प्रतिपादित किया गया था? इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, पटियाला घराना। बड़े फ़तेह अली खान और अली बख्श जरनैल खान द्वारा पटियाला घर घराने का प्रतिपादन किया गया था। और आपको बताना चाहता हूँ, बड़े फ़तेह अली खान और अली बख्श जरनैल खान ने 19वीं शताब्दी में इस घराने का शुभारंभ किया था। तो आई होप आपको ये पता लग गया कि पटियाला घराने की स्थापना किसने करी है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार ने शास्त्रीय संगीत का सर्वश्रेष्ठ मिश्रण किया और अपने स्वयं के संगीत की एक अनूठी शैली बनाई जिसे अक्सर बीसवीं शताब्दी के तानसेन के रूप में जाना जाता था? ssc cgl का पूछा गया है क्वेश्चन है ये। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए उस्ताद बड़े गुलाम अली खान। ये नाम याद रखना है, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान को बीसवीं शताब्दी के तानसेन के रूप में जाना जाता था। अगला क्वेश्चन, पंडित अजॉय चक्रवर्ती निम्नलिखित में से किस घराने से संबंधित हैं? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी पटियाला घराना। पटियाला घराना से संबंधित हैं पंडित अजॉय चक्रवर्ती। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, मुनव्वर अली खान किस घराने से संबंधित थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी पटियाला घराना। पटियाला घराना से संबंधित है मुनव्वर अली खान। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, उस्ताद जवाद अली खान किस घराने से संबंधित थे? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी पटियाला घराना। पटियाला घराना से संबंधित है उस्ताद जवाद अली खान। देखो फ्रेंड्स, अब हमारा ना पटियाला घराना भी कंप्लीट हुआ। I hope आपको ये पता लग गया होगा कि पटियाला घराना के संस्थापक कौन थे और मेन मेन कलाकार कौन थे। अब हमारा शुरू हो रहा है बनारस घराना, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो क्वेश्चन बनता है बनारस घराने से सबसे पहला वो ये बनता है कि निम्नलिखित में से कौन बनारस घराने के संस्थापक थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए पंडित राम सहाय। पंडित राम सहाय जो हैं ये बनारस घराने के संस्थापक थे। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है और आपसे ना एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो संस्थापक तो आपको मैं बता रहा हूँ, आपसे पूछा जाएगा बताओ पंडित राम सहाय किस घरा, पंडित राम सहाय का संबंध किस घराने से है, तब आपका आंसर होगा बनारस घराने से। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ख्याल गायन की शैली के बनारस घराने के संस्थापक थे? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी पंडित गोपाल मिश्रा। पंडित गोपाल मिश्रा जो है फ्रेंड्स ये बनारस घराने के ख्याल गायन की शैली के संस्थापक थे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, बनारस घराने के पंडित किशन महाराज किस वाद्य यंत्र के वादक थे? ये क्वेश्चन ssc cgl का ही है। तो इसमें यह पूछा गया, देखो इसमें आपको ये तो पता लग गया कि पंडित किशन महाराज किस घराने के से उनका संबंध था, तो आपका आंसर हो जाएगा बनारस घराना। ठीक है, ये तो क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में। अब पूछा यह गया है कि जो बनारस घराने के जो पंडित किशन महाराज है ना, ये किस वाद्य यंत्र के वादक थे, तो आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी तबला। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कथक का बनारस घराना किसके अंतर्गत विकसित हुआ? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी जानकी प्रसाद। कथक का जो बनारस घराना है ये जानकी प्रसाद के अंतर्गत विकसित हुआ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पंडित आनंद गोपाल बंदोपाध्याय बनारस घराने के किस वाद्य यंत्र के वादक थे? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी तबला। पंडित आनंद गोपाल बंदोपाध्याय जो है फ्रेंड्स ये बनारस घराने के तबला वाद्य यंत्र के वादक थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, गिरिजा देवी किस घराने की एक भारतीय शास्त्रीय गायिका थी? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए बनारस घराना। गिरिजा देवी जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ बनारस घराने की एक भारतीय शास्त्रीय गायिका थी।
अगला क्वेश्चन है, जानकी प्रसाद कथक के किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी banaras gharana. जानकी प्रसाद जो है फ्रेंड्स ये कथक के banaras gharana से संबंधित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस घराने के बांसुरी वादक पंडित अजय शंकर प्रसन्ना ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए राग नमोवंती की रचना की है? इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए, ये हाल ही में 2024 का एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाता है इस क्वेश्चन का? ऑप्शन बी banaras gharana. banaras gharana के हैं बांसुरी वादक पंडित अजय शंकर प्रसन्ना। अगला क्वेश्चन, प्रख्यात शहनाई वादक पंडित संजीव और अश्विन शंकर किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी banaras gharana. याद रखना है, प्रख्यात शहनाई वादक पंडित संजीव और अश्विन शंकर जो हैं ये banaras gharana से संबंधित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, banaras gharana के पंडित किशन महाराज किस वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध वादक थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी तबला। याद रखना है, banaras gharana के जो पंडित किशन महाराज हैं ये तबला वाद्य यंत्र के प्रसिद्ध भारतीय वादक थे। ये आपको आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको ना banaras gharana से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको करवा दिए। I hope आपको बारी बारी से सारे घराने समझ आ रहे होंगे। अब हमारा जो मेन है वो है इंदौर घराना, ठीक है। अब हम इंदौर घराने के बारे में जानते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन यही बनता है कि इंदौर घराने की स्थापना के लिए किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए उस्ताद आमिर खान, ठीक है। आमिर खान आपने नाम याद रखना है। आमिर खान जो थे ये इंदौर घराने की स्थापना के लिए जाने जाते हैं। देखो फ्रेंड्स, ये जो अभिनेता है ना आमिर खान, इनकी बात नहीं हो रही है, ठीक है, इनकी बात हो रही है, ये है उस्ताद आमिर खान। अब फ्रेंड्स हमारा जो अगला घराना है वो है मेवाती घराना, ठीक है। इससे भी कुछ क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है, मेवाती घराने की स्थापना किसने की थी? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों, उस्ताद घग्गे नज़ीर खान और उस्ताद वाहिद खान। घग्गे नज़ीर खान और वाहिद खान जो है ये मेवाती घराने की स्थापना इन्होंने करी है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, तराना गायक पंडित रतन मोहन शर्मा किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए मेवाती। तराना गायक जिनका नाम है पंडित रतन मोहन शर्मा, ये मेवाती घराने से संबंधित है। नेक्स्ट घराना करवाने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि आपके रवि सर की जो ई बुक की वेबसाइट है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। गूगल पे जाके आप सर्च करिए फ्रेंड्स, ये आपको वेबसाइट मिल जाती है। यहाँ पे आपको अपने रवि सर की जो ई बुक्स हैं, करंट अफेयर्स की, gk की, पॉलिटी की, हिस्ट्री की, ऑल सब्जेक्ट की बुक यहाँ पे मिल जाती हैं। और मोबाइल एप्लीकेशन भी आप ज़रूर इंस्टॉल कर लेना, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है ravistudyiqgk के नाम से, एग्जाम से पहले टेस्ट लगाने के लिए, ठीक है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप हमें रवि सर की ई बुक से पढ़ाई करते हो, कम टाइम में आप किसी भी एग्जाम को क्लियर कर सकते हो। मैंने फ्रेंड बेस्ट कंटेंट रखा है आप सभी के लिए अपनी ई बुक्स में। एक प्रकार का फ्रेंड्स मेरे खुद के नोट्स हैं जो मैंने आप सभी के लिए बनाए हैं।
अब फ्रेंड्स हमारा जो अगला घराना है वो आ गया है kirana gharana, ठीक है। अब जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं ना kirana gharana से, अब वो हम पढ़ने वाले हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, kirana gharana का नाम निम्नलिखित में से किस शहर से लिया गया है? एग्जाम का मोस्ट फेवरेट और रिपीटेड क्वेश्चन है ये। आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश का जो शामली जिला है ना फ्रेंड्स, यहाँ से kirana gharane का नाम लिया गया है। देखो ग्वालियर घराना का तो आपको पता लग गया कहाँ से, मध्य प्रदेश है। इंदौर घराना का भी आपको पता लग गया कहाँ से, मध्य प्रदेश से। बनारस का आपको पता लग गया उत्तर प्रदेश से। तो वैसे ही kirana gharana का नाम आपको पता होना चाहिए किस शहर से लिया गया है, उत्तर प्रदेश के शामली जिला से लिया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्रीय संगीत के kirana gharane के संस्थापक थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। अब्दुल करीम खान और अब्दुल वहीद खान जो है फ्रेंड्स ये kirana gharane के संस्थापक थे। ये आपको ध्यान रखना एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत प्रतिपादक kirana gharane से संबंधित है? पूछा गया है कि इनमें से कौन जो है kirana gharane से संबंधित है, तो आपका आंसर क्या हो जाता है? ऑप्शन सी, पंडित भीमसेन जोशी का संबंध किससे है? kirana gharane से। अगला क्वेश्चन है हमारा, गंगूबाई हंगल हिंदुस्तानी शास्त्रीय परंपरा की एक भारतीय गायिका थी जिन्हें 1973 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वह निम्नलिखित में से किस संगीत घराने से संबंधित थी? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, kirana gharana. नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जनवरी 2024 में मशहूर शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे का निधन हो गया है। इनका संबंध किस घराने था, घराने से था? काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, kirana gharana. kirana gharane से संबंध था किनका? प्रभा अत्रे का, ठीक है, और इनका जनवरी 2024 में निधन हो गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, kirana gharana का संबंध किस शास्त्रीय गायन से है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, ख्याल। kirana gharana का जो संबंध है फ्रेंड्स ये किस शास्त्रीय गायन से है? ख्याल से। अब फ्रेंड्स हमारे पास नेक्स्ट घराना आ गया है लखनऊ घराना, ठीक है। अब इससे जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। फ्रेंड्स मेरा सिर्फ एक ही मोटो है, मेरा फ्रेंड्स एक ही उद्देश्य है कि मैं आपके लिए कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेंट लेकर आ सकूँ, ठीक है फ्रेंड्स। कोई भी एक्स्ट्रा बात ना करूँ, बस आपको पढ़ाने पर फोकस करूँ। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, ठीक है। यकीन मानिए बहुत हेल्प मिलने वाली है आपको मेरी इस वीडियो से। पूरा वीडियो आप ज़रूर देख के जाना एग्जाम से पहले। तो चलिए फ्रेंड्स हमारा जो क्वेश्चन है लखनऊ घराने से पहला वो यही है कि लखनऊ घराने की नींव किसने रखी थी। आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, बख्शू खाना। बख्शू खाना ने फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ लखनऊ घराने की नींव रखी थी। अब हम अगला क्वेश्चन है, कथक के लखनऊ घराने के संस्थापक के रूप में किसे मान्यता प्राप्त है? देखो यहाँ पे नींव की बात हो रही थी, वो है बख्शू खान, और संस्थापक कौन है तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, ईश्वरी प्रसाद।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्रसिद्ध लखनऊ घराने से संबंधित भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली कौन सी है? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी कथक। प्रसिद्ध लखनऊ घराने से संबंधित जो भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली है ना फ्रेंड्स, आपको पता होनी चाहिए, यह है कथक। अगला क्वेश्चन, कथक नृत्य के प्रतिपादक बिरजू महाराज किस घराने से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आप सभी के लिए। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी लखनऊ घराने। कथक नृत्य के जो प्रतिपादक हैं बिरजू महाराज, फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए लखनऊ घराने से इनका संबंध है। और 2012 में पंडित बिरजू महाराज ने विश्व रूपम फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ नृत्य कला श्रेणी का राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा कथक घराना नृत्य रूप के आध्यात्मिक पहलुओं पर ध्यान, अधिक ध्यान केंद्रित करता है? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी लखनऊ घराना। लखनऊ घराना जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, ये नृत्य रूप के आध्यात्मिक पहलुओं पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, लच्छू महाराज किस घराने से संबंधित हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी लखनऊ घराना। लच्छू महाराज जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ लखनऊ घराने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध कथक नर्तक बिंदादीन महाराज किस घराने से संबंधित हैं? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए लखनऊ घराना। प्रसिद्ध कथक नर्तक जो हैं जिनका नाम है बिंदादीन महाराज, ये हैं लखनऊ घराने से संबंधित। नेक्स्ट है, शोभना नारायण किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी लखनऊ घराना। शोभना नारायण जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ लखनऊ घराने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, माधवी मुदगल किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी लखनऊ घराने से संबंधित है माधवी मुदगल। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स हमारा नाम आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा जो लखनऊ घराना ये कंप्लीट हुआ, अब आ गया हमारा जयपुर अतरौली घराना। ठीक है, अब हम इससे जुड़े जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए या पूछे जाएंगे वो हम पढ़ने वाले हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जयपुर अतरौली घराना के संस्थापक हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी उस्ताद उस्ताद अल्लादिया खान। उस्ताद अल्लादिया खान जो हैं ये जयपुर अतरौली घराने के संस्थापक हैं। एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, नाम आप नाम को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, जयपुर घराने की भारतीय शास्त्रीय गायिका जिनका नाम है किशोरी अमोनकर को निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण मिला? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए वर्ष 2002 में। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको यहाँ से ये भी चीज़ पता लगी है कि जो किशोरी अमोनकर हैं ये किस घराने की गायिका है? आपका आंसर हो जाएगा जयपुर घराना। अगला क्वेश्चन, मल्लिकार्जुन मंसूर कर्नाटक के एक भारतीय शास्त्रीय गायक और ख्याल शैली के एक उत्कृष्ट गायक हैं, निम्नलिखित में से किस संगीत के घराने से संबंधित थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी जयपुर अतरौली घराना।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, केसरबाई केरकर बीसवीं शती सदी के सबसे प्रसिद्ध ख्याल गायकों में से एक निम्नलिखित में से किस घराने के की प्रतिपादक थीं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, जयपुर अतरौली घराना। नाम आपने बस याद रखना है फ्रेंड्स, केसरबाई केरकर। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध शास्त्रीय नर्तक विद्यागौरी अदकर को भारतीय शास्त्रीय नृत्य के रूप में किस घराने में से मान्यता प्राप्त है? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, जयपुर। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी गायक जिनका नाम है अश्वनी भिड़े देशपांडे निम्नलिखित में से किस घराने से संबंधित है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, जयपुर अतरौली। मैं जितने भी क्वेश्चन ये करवा रहा हूँ ना एमसीक्यू में, सारे प्रीवियस ईयर के, और आप देखो किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर ये बता दिया कि अश्वनी भिड़े देशपांडे जयपुर अतरौली घराने से संबंधित हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा जयपुर अतरौली घराना कंप्लीट हुआ। अब आ गया हमारा रामपुर सहसवान घराना, ठीक है। अब हम इससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रामपुर सहसवान घराने के संस्थापक थे? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, उस्ताद इनायत हुसैन खान। नाम याद रखना है, इनायत हुसैन खान जो हैं ये रामपुर सहसवान घराने के संस्थापक थे। रामपुर सहसवान घराने के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर हम देखें, उस्ताद इनायत हुसैन खान ने इस घराने की स्थापना की थी, ये मैंने आपको ऊपर ही बताया अभी। और यह घराना उत्तर प्रदेश के रामपुर और सहसवान शहरों से जुड़ा है। रामपुर घराना सितार बजाने की अपनी अनूठी शैली के लिए जाना जाता है। अब फ्रेंड्स, हम ना रामपुर सहसवान घराने के कुछ और सदस्य के बारे में देखते हैं। रामपुर सहसवान घराने से जुड़े व्यक्ति उस्ताद फ़तेह अली खान है, ठीक है, ये नाम आपको ध्यान रखना है। उस्ताद राशिद खान, ठीक है, अगर हम उस्ताद राशिद खान के बारे में जानें तो वह घराने के संस्थापक इनायत हुसैन खान के प्रपोत्र हैं। उन्हें 2006 में पद्मश्री और संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है सिद्धेश्वरी देवी, वह रामपुर सहसवान घराने के प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक उस्ताद मुश्ताक हुसैन खान की शिष्या थी। अब हमारा अगला जो घराना है फ्रेंड्स वो आगे है दिल्ली घराना, ठीक है। अब हम दिल्ली घराने के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानने वाले हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली घराना के संस्थापक हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, तानरस खान। तानरस खान जो हैं ये दिल्ली घराने के संस्थापक हैं, ये आपको ध्यान रखना है। दिल्ली घराने के संस्थापक तानरास खान थे। तानरस खान थे। तानरस खान की तान बहुत मशहूर थी, उन्होंने तानों का बहुत अभ्यास किया था। दिल्ली घराने घराने को पटियाला घराने की शाखा माना जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले उस्ताद इकबाल अहमद खान, नाम याद रखना है, उस्ताद इकबाल अहमद खान किस घराने से संबंधित हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, दिल्ली घराने से।
और फ्रेंड्स हमारा जो अगला घराना आ गया है वो आ गया है आगरा घराना, ठीक है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं आगरा घराने से जुड़े हुए। तो फ्रेंड्स हमारा जो पहला क्वेश्चन है ना वो यही है कि आगरा घराने, आगरा संगीत घराने के संस्थापक किसे माना जाता है। आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए हाजी सुजान खान। हाजी सुजान खान जो हैं आगरा संगीत घराने के संस्थापक हैं। नेक्स्ट है, किस घराने के महत्वपूर्ण गायक फयाज खान, लताफत हुसैन खान और शराफत हुसैन और दिनकर काकिनी हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी आगरा घराना। आपको ध्यान रखना है जो गायक हैं, महत्वपूर्ण गायक हैं फयाज खान, लताफत हुसैन खान, शराफत हुसैन और दिनकर काकिनी, इनका संबंध है आगरा घराने से। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, आगरा घराने की मलका जान कलकत्ता के निम्नलिखित में से किस नवाब के दरबार में दरबारी संगीतकार थी? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी वाजिद अली शाह। आगरा घराने की जो मलका जान है फ्रेंड्स, ये कलकत्ता के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, इनके दरबार में दरबारी संगीतकार थी। और फ्रेंड्स हम ना अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न देख लेते हैं घराने से जुड़े हुए जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। तो हमारा क्वेश्चन है अगला, भारतीय बांसुरी वादक हरिप्रसाद चौरसिया निम्नलिखित में से किस संगीत घराने से संबंधित है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आंसर हो जाता है ऑप्शन सी सेनिया घराना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे ठुमरी की रानी के नाम से जाना जाता था? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B Girija Devi. Next है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत के कथक नृत्य के रूप में घराना नहीं है? आंसर हो जाता है ऑप्शन डी इलाहाबाद। याद रखना है कथक के कथक नृत्य के रूप में घराना नहीं है, वो है इलाहाबाद। अगला क्वेश्चन, कालीन बाफ्ट घराने की उत्पत्ति किस क्षेत्र किस क्षेत्र से हुई थी? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी कश्मीर। कालीन बाफ्ट घराना या बोल सकते हो कलाम बाफ्ट घराने की जो उत्पत्ति है ये कश्मीर क्षेत्र से हुई थी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्रसिद्ध सरोद वादक उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत के निम्नलिखित में से किस घराने से थे? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी मेहर। अगला क्वेश्चन, राजीव जनार्दन इमदाद खानी घराने के किस वाद्य यंत्र के भारतीय शास्त्रीय वादक हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी सितार। राजीव जनार्दन जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ इमदाद खानी घराने के सितार वाद्य यंत्र के भारतीय शास्त्रीय वादक हैं। अगला क्वेश्चन, छज्जू खान किस घराने के संस्थापकों में से एक हैं? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी भिंडी बाजार घराना। भिंडी बाजार घराना के संस्थापक संस्थापकों में से एक हैं छज्जू खान। और आपको बताना चाहता हूँ छज्जू खान, नज़ीर खान और खादिम हुसैन ने 19वीं सदी में भिंडी बाजार घराने की स्थापना करी थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कौन सी संगीतकार भारत की एकमात्र महिला शहनाई वादक हैं? ये भी आपको एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आंसर हो जाता है बागेश्वरी कमर। बागेश्वरी कमर जो है फ्रेंड्स ये आपको बताना चाहता हूँ भारत की एकमात्र महिला शहनाई वादक हैं।
और फिर जितने भी इंपॉर्टेंट घराने थे और उनसे जुड़े हुए जो एमसीक्यू थे वो मैंने आपको करवा दिया, ठीक है। अब मैं आपको ना प्रमुख घराने और कलाकार जो हैं एक बार क्विक रिवाइज़ करवा देता हूँ। कुछ घराने, कुछ कलाकार ऐसे थे जिनको जिनको मैंने एमसीक्यू में कवर नहीं किया है, लेकिन आपको मैं फटाफट से एक बार बता देता हूँ। आप इसके नोट्स बनाते चलना, बाकी आपको मेरी ई बुक्स में तो मिल ही जाएगा, ठीक है। लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी मैंने आप सभी के लिए रखा है, वो आप लास्ट में देना। टेस्ट आपको ही टेस्ट आपको बेस्ट बनाता है तो टेस्ट आप ज़रूर अटैम्प्ट करके जाना, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से हम देख लेते हैं प्रमुख घराने और कलाकार। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्वालियर घराने की। विष्णु दिगंबर पलुस्कर, ओंकारनाथ ठाकुर, वीणा सहस्त्रबुद्धे, मीता पंडित, उसके बाद है हस्सू खान, हद्दू खान और नाथू खान। ये सभी के सभी कलाकार जुड़े हैं ग्वालियर घराने से। नेक्स्ट हम बात करते हैं मेवाती घराना। घग्गे नज़ीर खान मेवाती घराने से संबंध है इनका। पंडित जसराज, मोतीराम, मनीराम, संजीव अभ्यंकर। नेक्स्ट है हमारा घराना इटावा घराना। तो ध्रुव तारा जोशी इटावे घराने से हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब हमारा अगला घराना आ गया है आगरा घराना, इसको हम डिस्कस करते हैं। तो इस घराने से जो जुड़े कलाकार हैं वो है अलख दास, मलूक दास, फयाज खान, हाजी सुजान खान, घग्गे खुदा बख्श, लताफ़त हुसैन खान, खादिम हुसैन खान, विलायत खान। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट आ गया है kirana gharana, इसको हम देखते हैं अभी। बंदे अली खान, भीमसेन जोशी, गंगू भाई हंगल, अब्दुल करीम खान, अब्दुल वाहिद खान, सवाई गंधर्व, सुरेश बाबू माने, प्रभा अत्रे, हीराबाई बादोड़कर, मानिक वर्मा, भीमसेन जोशी और गंगू भाई अंगल, ये सभी के सभी हैं kirana gharana से जुड़े हुए। अब हमारा अगला जो आ गया banaras gharana आ गया, ठीक है। इनसे जुड़े कलाकार देख लेते हैं। मुमताज़ खान, राम सहाय, किशन महाराज, गिरजा देवी, शिवनंदन मित्र, बिस्मिल्ला खान, पंडित रविशंकर, शिव कुमार शर्मा, शंभू समीर, गोपाल मिश्र मिश्र, हनुमान प्रसाद मिश्र। नेक्स्ट है banaras gharana से जुड़े हुए पंडित कंठे महाराज, पंडित अनोखेलाल, पंडित किशन महाराज, पंडित गुदई महाराज, मदन मोहन, भोलानाथ पाठक। नेक्स्ट है पंडित अमरनाथ मिश्र और नेक्स्ट है नारायण विनायक। अब हमारा जो अगला घराना है फ्रेंड्स वो आ गया है जयपुर अतरौली घराना, इसको हम देखते हैं। अल्लादिया खान, मल्लिका अर्जुन मंसूर, केसर भाई केरकर, किशोरी अमोनकर, श्रुति सदोलीकर, पदम तलवलकर, अश्वनी भिड़े, विद्या गौरी अड़कर, बंदे अली खान, पंडित लक्ष्मण प्रसाद। हमारा जो फ्रेंड्स अगला घराना है वो है रामपुर सहसवान घराना। इनायत खान, महबूब खान, गुलाम मुस्तफ़ा खान, निसार खान, राशिद खान, ठीक है। अगला घराना देखते हैं हम भिंडी बाजार घराना। छज्जू खान, अमन अली खान, अंजनी भाई मालपेकर, शशिकला कोरटकर, लता मंगेशकर, ठीक है। ये सभी के सभी हैं भिंडी बाजार घराने से जुड़े हुए। I hope friends आपको एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से पता लग रहा होगा और ये टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा इजी लगने लग गया क्योंकि एग्जाम का ना मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगला है हमारा पटियाला घराना। फ़तेह अली खान, अली बख्श, बड़े गुलाम अली खान, अजय चक्रवर्ती, राज्य अली खान, बेगम अख्तर, निर्मला देवी, नैना देवी और परवीन सुल्ताना, ये सभी के सभी पटियाला घराना से जुड़े हुए हैं। अगला हमारा जो घराना है फ्रेंड्स वो आ गया दिल्ली घराना, ठीक है। मम्मन खान, तानरस खान, शब्बू खान, चांद खान, नसीर अहमद खान, उस्मान खान, इकबाल अहमद खान, कृष्ण बिस्ट, ये सभी के सभी हैं दिल्ली घराने से जुड़े हुए हैं। अगला है हमारा लखनऊ घराना, बिंदादीन घराना, बिरजू महाराज, बेगम अख्तर, बिदादीन, कोदऊ सिंह, ठाकुर प्रसाद, अयोध्या प्रसाद और बेगम अख्तर, ये सभी के सभी हैं लखनऊ घराने से जुड़े हुए हैं। फ्रेंड्स ये मैंने आपको पूरा का पूरा टॉपिक कंप्लीट करवा दिया कम टाइम में, ठीक है। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आप सभी ने कमेंट बॉक्स में देना है। फ्रेंड्स यकीन मानिए टेस्ट ही आप सभी को बेस्ट में आता है, तो टेस्ट आप ज़रूर अटैम्प्ट करना, ठीक है। और वीडियो कम से कम आप दो बार ज़रूर देखना फ्रेंड्स, ताकि आपको ना टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तानी संगीत घराना सभी ख्याल गायकी शैलियों में सबसे पुराना है। चार ऑप्शन है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरा है क्वेश्चन, लच्छू महाराज किस घराने से संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर भी आपने कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो कैसी लगी आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। किस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो ये भी आप मुझे ज़रूर बताना, ताकि मैं आपके लिए एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियो लेकर आ सकूँ, ठीक है। वीडियो हुई है कंप्लीट। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आपके रवि सर की बुक की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाके आप रवि सर की ऑल सब्जेक्ट की बुक को बाय कर सकते हो और साथ में हमारा जो मोबाइल ऐप है ravistudyiqgk के नाम से, इसे भी आप ज़रूर इंस्टॉल कर लें अपने फ़ोन में, ठीक है। तो यहाँ पे आप gk का और करंट अफेयर्स का टेस्ट लगा सकते हो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। और जो हमारी ई बुक है यहाँ पे आपको ऑल सब्जेक्ट की बुक मिल जाती है, polity, geography, history, current affairs. कम टाइम में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो अपने रवि सर की बुक के द्वारा। बेस्ट कंटेंट रखा है फ्रेंड्स आपके रवि सर ने अपनी ई बुक्स में, ठीक है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.